नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Pulkit mohan singla। दोस्तों, आज हम पाँच उन आदतों के विषय में बात करेंगे जिनको अपनाने से आप negativity se bache rahogay। Chances कम है कि आपको negativity लगेगी। सो, पहली आदत पहली आदत है कि अगर आप बहुत पूजा पाठ करते हो, रेगुलरली आप धार्मिक हो, तो भी negativity आपको कम चिपटेगी। अब इसमें पूजा पाठ का मतलब ये नहीं है कि आप घंटों घंटों अलग अलग आरतियाँ गाए जा रहे हो, सारी चीज़ें पढ़े जा रहे हो, बस पढ़ रहे हो, नहीं। मेन चीज़ है to connect with the divine. आप कोई भी चीज़ कर रहे हो उसका मतलब समझ पा रहे हो, अगर आप उससे, उस शक्ति से कनेक्ट हो पा रहे हो, उस जाप को करके, उस पूजा को करके, उस आरती को करके, आपको उस चालीसा को पढ़ के अगर आपको फीलिंग आ रही है कि you are connecting with the divine, आपको अपने उस ईश्वर के साथ जुड़ाव महसूस हो रहा है, तब वो एक चीज़ का प्रमाण करता है कि हाँ, पॉजिटिविटी जो है वो आ रही है और जो ये पॉजिटिव शक्तियाँ हैं ये हमारी मदद कर रही हैं और करेंगी, और जो भगवान हैं जिनको हम पूज रहे हैं वो हमारी मदद करेंगे। इसमें सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है मंत्र जाप। मंत्र जाप से बड़ा कोई विधान नहीं है। मैं हमेशा आपको मंत्र जाप पे ही जोर देता हूँ क्योंकि ये बहुत जल्दी सिद्ध होते हैं और बहुत जल्दी कमाल दिखाते हैं। तो मंत्र जाप अपने जीवन में ज़रूर रखिए, इससे बहुत हद तक चांसेस होंगे कि negativity आपको कम चिपटेगी। दूसरे लोग, दूसरी आदत जिससे negativity कम चिपटती है वो ये है कि अगर आप नॉनवेज का और शराब का सेवन नहीं करते। नॉनवेज और शराब तामसिक भोजन में आते हैं और ये nakratmak urjaओं को आकर्षित करते हैं। अगर आप बहुत ज़्यादा नॉनवेज शराब खाते हो, पीते हो, कंज्यूम करते हो और ख़ासकर ओपन स्काई के नीचे आप मीट खा रहे हो, मांस खा रहे हो, अंडा खा रहे हो, शराब पी रहे हो, देर रात इन चीज़ों का सेवन कर रहे हो, तो भी बहुत हद तक negativity आपको चिपटेगी। और अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हो, नॉनवेज को हाथ नहीं लगा रहे, तो चांसेस घट जाएँगे, क्योंकि तामसिक व्यसन है, अगेन मांसाहार है, जीव हत्या से इंस्पायर्ड है, तो उससे नेगेटिविटियाँ खुश होती हैं और अट्रैक्ट होती हैं। तो अगर आप नॉनवेज नहीं खाते, शराब नहीं पीते, तो ये एक पॉजिटिविटी का काम करेगा और गलत ऊर्जाओं को आपके शरीर पर आने से कहीं ना कहीं एक रोक का काम करेगा। तीसरी आदत, तीसरी आदत ये है कि अगर आप ऐसे मकान में रहते हो जिसमें वास्तु दोष नहीं है तो भी negativity आपको कम चिपकेगी। अपने मकान का वास्तु ज़रूर चेक करें कि आया उसमें कोई दोष तो नहीं है। वास्तु दोष बहुत बड़ा फैक्टर होता है negativity को अट्रैक्ट करने का उस भवन में। तो अगर ऐसी डायरेक्शंस आपकी ज़्यादा एक्टिवेट हुई हैं जिससे negativity घर में आए, तो ऑटोमेटिकली आप चाहे कितने ही अच्छे हो तो भी आपका घर भी हॉन्टेड हो जाएगा और आप भी किसी न किसी गलत ऊर्जा से पोजेस हो जाओगे। तो घर की वास्तु के ऊपर बहुत ध्यान दें और घर की जो डायरेक्शंस हैं कि हर चीज़ अपनी जगह पे है कि नहीं, उस पर बहुत ध्यान दें।
चौथी आदत, अगर आप अपने पितरों की सेवा करते हैं, उनके निमित्त दान करते हैं, उनको पूरी इज्जत देते हैं, उनके लिए प्रॉपर श्राद्ध करते हैं, तो भी negativity के चांसेस कम हैं चिपटने के। बहुत लोग देखा गया है जो अपने पितरों को नहीं मानते, नहीं पूजते, उनके निमित्त दान नहीं करते, उनकी सेवा नहीं करते, उनको इज्जत नहीं देते, ऐसे लोगों के ऊपर बहुत जल्दी भारी ऊर्जाएँ अटैक करती हैं और उनके खुद के पितर भी अटैक करते हैं, खुद के पितर भी नेगेटिव हो जाते हैं, जिससे भारी ऊपरी बाधाओं को जो रोकने में असमर्थ हो जाते हैं या यूँ कह लीजिए रोकना नहीं चाहते, और जो गलत ऊर्जाएँ हैं वो आकर्षित हो जाती हैं। वो कहती हैं कि इन अब तो आसान हमें वे आउट मिल गया, और पितर बचाते भी नहीं हैं, उल्टा उनका साथ देते हैं आपको नुकसान पहुंचाने के लिए। तो जो लोग पितरों की सेवा करते हैं उनके ऊपर ऐसे कष्ट कम देखने को मिले हैं, क्योंकि जो पितर हैं वो बचाव करते हैं, खड़े रहते हैं ढाल की तरीके से। पांचवी आदत, पांचवी आदत ये अगेन, रात के वक्त आप अपने घर में भी 12 से 4 में भोजन ना करें। 12 से 4 negativity का वक्त माना जाता है, इस टाइम में गलत ऊर्जाओं का वास ज़्यादा होता है, तो 12 से 4 में भोजन को अवॉइड करें, और ख़ासकर सफ़ेद चीज़ को, सफ़ेद चावल, दूध, दही, पनीर, इनको रात के टाइम में अवॉइड करें। किसी भी तरीके की सफ़ेद मिठाई, इनको रात को अवॉइड करें। और जनरली आपको बहुत ही ज़्यादा भूख लग रही है, आप लेट आए हो ऑफिस से, भूखे हो, तब आप खा रहे हो, बात अलग है, आपने थोड़ा सा उसमें से फिर भी एक टुकड़ा निकाल दो, भगवान का नाम लो, भगवान से प्रार्थना करो कि आप वो आपकी रक्षा करें, और वो जो भोजन वो कर रहे हो वो भगवान के निमित्त हम, हम दान हम देते हैं, तब उस भोजन को खाइए, ताकि जब भगवान का शेयर उसमें डल गया तो कोई भी गलत ऊर्जा उसको हाथ ना लगाए। इसीलिए पहले कहा जाता था खाने से पहले भगवान को प्रे करो, ताकि हम भगवान का आह्वान करें, पॉजिटिव शक्तियों का आह्वान करें। और अगर आप जनरली वैसी आपकी स्नैकिंग की आदत है या पेट भरे में आपकी 12 से 4 में उठ के आइसक्रीम खाने की, फिल्मों से इंस्पायर्ड होके या और कुछ खाने की आदत है, तो इन आदतों को चेंज करो। अगर आपकी कोई शुगर डाउन हो जाती है, कोई आपको वैसे ही इशू है, तब बात अलग है, वो एक मेडिकल इशू है, तब आप खा लीजिए। पर अगर आप बिल्कुल ठीक हो, भले चंगे हो, कोई आपको दिक्कत नहीं है, बस एक फैशन के नाम पे एक वैसे ही और दूसरों को देख के अगर आपको पींग उठ रही है कि 12 से 4 में चल कुछ खा लेते हैं, तो इस आदत को मत अपनाइए। इस आदत को अपनाने से नेगेटिव एनर्जीज अट्रैक्ट होती हैं और ऐसे वक्त में वो आपके ऑरा से कनेक्ट होके उस भोजन का स्वाद लेने का प्रयास करती हैं। तो जो लोग नहीं खाते उन पे चांसेस बहुत कम होते हैं इस तरीके की ऊर्जाओं के चिपकने के। ये ऐसी आदतें हैं जो एक डिसिप्लिन भी लाती है और कहीं ना कहीं ये बताती हैं कि आप कितने ज़्यादा पॉजिटिव हैं और कितने ज़्यादा आप सकारात्मक होते हुए भी अवेयर हैं अपने एनवायरनमेंट को लेके। हम ऐसी इस दुनिया में रहते हैं जहाँ पे हर तरीके की योनियों के जीव हैं, दिखने वाली और ना दिखने वाली भी।
तो ऐसे में हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने उस एनवायरनमेंट का ध्यान रखें कि जो जीव हमें दिख सकते हैं, जब हम उनसे अपनी प्रिकॉशन करते हैं, घर में कोई भी कॉकरोच आ जाता है, चूहा आ जाता है, दवाई छिड़कते हैं कि भाई वो हमें नुकसान ना पहुंचा दे, तो ना दिखने वाले जो जीव हैं उनसे भी प्रिकॉशन करने के लिए अगर हम इन सावधानियों को याद रखेंगे, ध्यान से चलेंगे, तो बहुत हद तक negativity se bache रहेंगे। और हमेशा इस बात को ध्यान रखें कि ये एनर्जीज फिल्मों की तरह नहीं अटैक करती जैसा फिल्मों में दिखाते हैं कि सामने आ गए हु हा ही, ये ऐसे नहीं होता। ये आपकी ऑरा से अटैच हो जाते हैं और कब आपकी पर्सनैलिटी में मिक्सअप हो जाते हैं आपको पता भी नहीं चलता। धीरे धीरे ज़िंदगी में bad lucks, ups and downs, हर तरीके की दिक्कतें आनी शुरू हो जाती हैं और इंसान को बहुत देर में पता लगता है जब सब कुछ वो खो बैठता है। तो इसीलिए इस बात को समझिए, इसकी गंभीरता को समझिए और इन आदतों को अपने रूटीन में लाइए जो मैंने बताई हैं, जिससे बहुत हद तक सुधार होगा। और ऑलरेडी आपको ये आदतें आप अपना रहे हो तो भी आपको कोई negativity चिपट गई है तो कहीं ना कहीं आप गलती ज़रूर कर रहे हो, कुछ ना कुछ ऐसी मिस्टेक ज़रूर कर रहे हो जिससे आपने इन चीज़ों को आकर्षित किया है। कई दफ़ा किसी बाहरी इंसान द्वारा ब्लैक मैजिक के कारण भी ऐसा हो जाता है। और आज के टाइम में नफ़रत करने वाले, जलन करने वाले, बुरा चाहने वाले लोग आपको थोक के भाव मिलेंगे, मुफ्त में मिलेंगे, चाहे आपके पड़ोसी के रूप में मिले, चाहे रिश्तेदार के रूप में मिले, चाहे दोस्त के रूप में मिले, चाहे कॉम्पिटिटर के रूप में मिले, चाहे सर्वेंट के रूप में मिले। आपको नहीं पता किस रूप में आपका दुश्मन आपके सामने खड़ा है। और आज के टाइम में लोग ब्लैक मैजिक का सहारा इसलिए लेते हैं क्योंकि ये ऐसा माध्यम है जो सबसे सेफेस्ट माना जाता है कि जो चीज़ आसानी से ना समझी जा सकेगी, ना पकड़ी जा सकेगी और इंसान बर्बाद भी हो जाएगा। और वो ये भूल जाते हैं कि इन कर्मों को करके तुम गलत योनियों को प्राप्त होगे, तुम मरोगे तो खुद भी प्रेत बनोगे, भूत बनोगे, क्योंकि तुम ऐसी चीज़ों का जिनका सहारा ले रहे हो। श्री कृष्ण जी ने कहा है जिसको भजोगे उसी को प्राप्त होगे, भूतों को भजोगे भूतों को प्राप्त होगे, पितरों को भजोगे पितरों को प्राप्त होगे, देवी देवताओं को भजोगे उनको प्राप्त होगे, और मुझे भजोगे तो मुझे प्राप्त होगे। तो भगवान ने स्वयं इस चीज़ को बोला है। तो अगर जो लोग काला जादू टोटके वगैरह करके आपको नुकसान पहुंचा रहे हैं, आप यकीन मानिए ये मर के bhoot प्रेत बनेंगे। और जो लोग तांत्रिक इस तरीके से दूसरों को बर्बाद करने के लिए ऊपरी छोड़ते हैं, काले जादू करते हैं, मूठ क्रिया छोड़ते हैं, मसानी छोड़ते हैं, ये लोग भी मर के bhoot प्रेत ही बनेंगे और हज़ारों साल तड़पेंगे। उसके बाद ये निम्न योनियों के जीवों में इनकी atma जाती है। रेंगने वाले कीड़े हो गए, चमगादड़ हो गई, मक्खी मच्छर हो गए, और वो अवधि सांप हो गए, वो अवधि बहुत लंबी होती है इनकी, हज़ारों वर्षों की। उन योनियों में ये धक्के खाते हैं। इंसानी जून तो भूल ही जाओ।
तो ये खुद के लिए आगे तक के लिए गड्ढा खोद रहे हैं, हज़ारों लाखों सालों के लिए अपने लिए गड्ढा खोद रहे हैं। तो आज भले ही आपको थोड़ा सा लालच में आके आपको दुख दे दें, पर इनका भी कल जो है वो अच्छा नहीं होगा। और हमेशा जो है अगर आप सावधान रहेंगे, सतर्क रहेंगे, तो बहुत हद तक इस तरीके की negativity से बचे रहेंगे। अगेन बाकी अगर आप negativity के पेशेंट हैं, आपको लगता है आपके घर में ब्लैक मैजिक हुआ है या आप पे हुआ है, तो आप हमारी धुनी ज़रूर मंगाइए, हमारे kriya wale nariyal ज़रूर मंगवाइए, उनको यूज़ कीजिए। आप देखेंगे कि चीज़ें बदलने लगेंगी, ज़िंदगी बेहतर होती चली जाएगी। हमारी धुनी हर तरीके की nakratmak urja को, वास्तु दोष को, किए कराए को, सबको काट देती है। बस आपको सुबह शाम उसको गोबर के उपले पे, गर्म उपले पे जलाना है, बस ये करना है। और जो हम नारियल देते हैं, बस सिंपली उसको लेना है, अपने माथे पे टच करके ध्यान करना है अपने दुश्मन का, और अपने सर के ऊपर से सात दफ़ा उल्टा उतारा करके उसको जला देना है हवन कुंड में, कपूर पे। बस ये करना है। बड़ा ही से बड़ा संकट हटना शुरू हो जाएगा। ऐसे बदलाव आएंगे जीवन में पॉजिटिव के जो आपने सोचे भी नहीं होंगे। और आपका जी, कोई भी शत्रु है, जीवित है या मृत है, दोनों ही अवस्थाओं में उसको प्रताड़ना मिलेगी और अपने आप उसका जो भी असर है आपके ऊपर वो दूर होना शुरू हो जाएगा। अगेन धुनी मंगाने के लिए और नारियल मंगाने के लिए आपको mobile number eight one three zero double three one double zero seven पे संपर्क करना होगा whatsapp मैसेज द्वारा। नंबर दोबारा बोल रहा हूँ, eight one three zero double three one double zero seven. Video कैसी लगी ज़रूर बताइए कमेंट्स में, क्योंकि आपके कमेंट्स बहुत मैटर करते हैं, जिससे एक मोटिवेशन मिलता है और भी ज़्यादा आपके लिए मेहनत करने का। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए वीडियोस को, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इसका फ़ायदा उठा सकें और आप भी एक अच्छा काम कर सको दूसरों की ज़िंदगी बदलने का। एंड अगेन बेल बटन दबा दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस नेक्स्ट वीडियो का मिलता रहे। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना। मैं हूं आपका दोस्त Pulkit mohan singla।